Hello everyone, welcome to my channel. मैं Dr. Hena Yasmin एक होम्योपैथिक फिजिशियन हूँ और आज मैं आप लोगों को खास करके महिलाओं में, फीमेल्स में होने वाले वेजाइनल वाइट डिस्चार्ज के लिए कुछ यूज़फुल होम्योपैथिक मेडिसिन्स के बारे में बताऊंगी। दोस्तों, महिलाओं को, फीमेल्स को जब वेजाइना से कंटिन्यूअसली वाइट कलर या येलो कलर का डिस्चार्ज होता है तो उसे leucorrhoea कहते हैं। महिलाओं में प्रेगनेंसी के दौरान वाइट या येलो कलर का डिस्चार्ज हो रहा हो तो इसे नॉर्मल ही कहेंगे। आ, जब 11 से 13 साल की उम्र की लड़कियां प्यूबर्टी के एज में आती हैं तो भी leucorrhoea होना नॉर्मल है। और अगर डेली आपको थोड़ा सा या हल्का सा भी leucorrhoea आ रहा है तो भी ये आपके लिए नॉर्मल ही है। लेकिन अगर आपको बहुत ज़्यादा वाइट या येलो कलर का डिस्चार्ज हो रहा है या फिर आपके leucorrhoea का कलर जो है वो चेंज हो गया है, ग्रीनिश या फिर ब्लैकिश कलर का अगर आपको leucorrhoea हो रहा है तो आपको अपने सेहत के लिए अलर्ट हो जाना चाहिए। महिलाओं में वाइट डिस्चार्ज की प्रॉब्लम, leucorrhoea की प्रॉब्लम ज़्यादातर ईस्ट इन्फेक्शन की वजह से ही होता है। इसके अलावा पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिजीज़ की वजह से भी हो सकता है, सर्वाइकल इन्फेक्शन की वजह से भी हो सकता है, वायरल इन्फेक्शन भी हो सकता है, या फिर गोनोरियल बैक्टीरिया या फिर बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से या फिर एसटीडीज़ की वजह से भी ये वाइट डिस्चार्ज या leucorrhoea ज़्यादा आना इसकी प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। इस leucorrhoea की समस्या में वेजाइनल वाइट डिस्चार्ज के अलावा फीमेल्स में कमर या फिर बैक में जो है वो बहुत दर्द देखने को मिलेगा। हर वक्त वो दर्द से परेशान रहेंगी। लोअर एब्डोमेन जो है उसमें भी पेन देखने को मिलेगा। उसके अलावा थकान महसूस होगी। वेजाइनल एरिया जो है उसमें इचिंग भी बहुत रहेगा और बहुत बार फॉल स्मेल की शिकायत भी देखने को मिलेगी। आ, कुछ लोगों में खास करके ये बच्चों में या फिर टीनेजर्स लड़कियां जो होती हैं, टीनेजर्स और यंग लेडीज़ में ये समस्या, ये लक्षण आपको ज़्यादातर देखने को मिलेंगे। Leucorrhoea या फिर ज़्यादा घात आने की प्रॉब्लम ऐसे ही टीनेजर्स और या फिर यंग लेडीज़ में आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी। तो ये कुछ अलग अलग कंडीशंस होती हैं। तो आज मैं आप लोगों को जो होमियोपैथिक मेडिसिन्स के बारे में बताने जा रही हूँ वो इन जनरल अगर आप leucorrhoea से सफ़र हो, चाहे वो किसी भी कारण से हुआ हो, ईस्ट इन्फेक्शन की वजह से हुआ हो, बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से हुआ या फिर वायरल इन्फेक्शन की वजह से हुआ या फिर चाहे पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिजीज़ की वजह से आपको leucorrhoea के ये सारे सिम्टम्स दिख रहे हैं, तो ये मेडिसिन्स आप ज़रूर लें। आपके लिए बहुत इफेक्टिव रिजल्ट्स मिलेंगे। आपको बहुत ही जल्दी इससे तरह के प्रॉब्लम से बहुत जल्दी आपको आराम भी मिलेगा। सबसे पहले होम्योपैथिक दवा है सेपिया। ये दवा सबसे इफेक्टिव दवा है leucorrhoea की समस्या के लिए, खास करके मेनोपॉज के दौरान होने वाले Vaginal Discharge के लिए, leucorrhoea के लिए ये बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। वेगाना से अगर आपको मेनोपॉज के दौरान येलोविश या फिर ग्रीनिश कलर का leucorrhoea आ रहा है, घात आ रहा हो और साथ ही आपके वेजाइनल एरिया में बहुत ज़्यादा खुजली हो, बहुत ज़्यादा इचिंग की समस्या हो, तो ऐसी सिचुएशन में आप सेपिया दवा लें। इसे आप थर्टी पोटेंशी में ले लें, सुबह दोपहर शाम चार से पाँच बूंद। आप इसे लगातार कुछ दिनों तक, कुछ टाइम तक ज़रूर लें, ये बहुत ही अच्छे रिजल्ट देते हैं। आप इसे हाफ कप नॉर्मल वाटर में लें, इसके लिए आप परेशान ना हो कि इसे कैसे लेना है। तो आप इसे हाफ कप नॉर्मल वाटर में आप इसे चार से पाँच बूंद लें और सुबह दोपहर शाम कुछ दिनों तक आप लगातार इसे लें। आपको बहुत ही जल्दी इसके सिम्टम से या फिर जो लक्षण है इसके इसकी परेशानी से आपको बहुत जल्दी आराम मिलेगा। तो दूसरी होम्योपैथिक दवा है एलुमिना। आ, ये दवा भी बहुत ही इफ़ेक्टिव दवा है आपके leucorrhoea की समस्या के लिए। अगर आपका जो leucorrhoea का डिस्चार्ज है, Vaginal discharge है, वो ट्रांसपेरेंट हो, बहुत ज़्यादा जलन और ईचिंग हो रही हो डिस्चार्ज की वजह से, दिन के समय में खास करके ये जो डिस्चार्ज है वो बहुत ज़्यादा हो जाए और ठंडे पानी से धोने पे आपको आराम महसूस हो, तो ऐसी समस्या में आप एलुमिना दवा लें थर्टी पोटेंसी में। आप इसे नॉर्मल वाटर में, हाफ कप नॉर्मल वाटर में आप इसे चार से पाँच बूंद सुबह दोपहर शाम कुछ टाइम तक, कुछ दिनों तक आप इसे लगातार लें, आपको बहुत जल्दी से अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तीसरी होम्योपैथिक दवा है कैलकेरिया कार्ब। ये भी बहुत ही यूज़फुल और बहुत ही अच्छी दवा है इस leucorrhoea की समस्या के लिए। खास करके छोटी बच्चियों में जब leucorrhoea होता है तो ये दवा उस वक्त देने से ये बहुत अच्छे रिजल्ट देती हैं। अगर Vaginal discharge जो है leucorrhoea का कलर है वो मिल्की वाइट हो और वेजाइनल एरिया में, वेजाइनल एरिया में बहुत ज़्यादा ईचिंग हो और जब यूरिन करे तो यूरिन करने के बाद जो leucorrhoea की समस्या है, घात जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाए यूरिन यूरिन के दौरान, तो ऐसी समस्या में आप कैलकेरिया दवा थर्टी पोटेंसी में दें। आप इसे हाफ कप नॉर्मल वाटर में चार से पाँच बूंद लगातार सुबह दोपहर शाम कुछ दिनों तक, कुछ टाइम तक आप इसे लगातार देते रहें, तभी ये अच्छे रिजल्ट देंगे। तो चौथी होम्योपैथिक दवा है क्रियोजोट। अगर आपको leucorrhoea के समय समस्या है और उस समय आपको डिस्चार्ज जो है बहुत ज़्यादा हो रहा हो, ईचिंग बहुत ज़्यादा हो, डिस्चार्ज जो है उसमें बहुत ज़्यादा बदबू हो, स्मेल हो, Vaginal discharge का जो कलर है वो येलो हो और पीरियड्स के दौरान अगर डिस्चार्ज बढ़ जाए तो आप क्रियोजोट दवा लें। इसे थर्टी पोटेंसी में चार से पाँच बूंद सुबह दोपहर शाम कुछ दिनों तक लगातार लें। पांचवी होम्योपैथिक दवा है नाइट्रम म्यूर। ये दवा भी बहुत ही यूजफुल दवा है leucorrhoea की समस्या के लिए। अगर जो Vaginal discharge है, leucorrhoea जो है वो बहुत ज़्यादा थिक हो और चलने के दौरान ये Vaginal discharge जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाए तो ऐसी समस्या में आप नाइट्रम म्यूर दवा लें। इसे थर्टी पोटेंसी में लें, सुबह दोपहर शाम चार से पाँच बूंद आप लगातार कुछ दिनों तक लें, ये बहुत अच्छे रिजल्ट देती है। तो छठी होम्योपैथिक दवा है बोराक्स। अगर आपको leucorrhoea की शिकायत है और leucorrhoea का जो कलर है, Vaginal discharge है वो अंडे की सफ़ेदी जैसा हो और इसके अलावा जब ये निकलने लगा Vaginal Discharge, और जब निकलने वक्त आपको एक गर्म पानी जैसा कुछ निकलता हुआ महसूस हो, तो ऐसी समस्या में आप बोरेक्स दवा 30 पोटेंसी में 4 से 5 बूंद हाफ कप नॉर्मल वाटर में आप इसे ले लें, सुबह दोपहर शाम। कुछ टाइम तक आप इसे लगातार लेते रहें, आपको बहुत ही अच्छे से रिजल्ट इसके मिलेंगे और आपको बहुत जल्दी इस समस्या से छुटकारा भी मिलेगा। दोस्तों, मेरी ये वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इस वीडियो को Like ज़रूर कर दें। आगे किसी भी होम्योपैथी दवा से जुड़ी जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक Share ज़रूर करें।